Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Assam SLET 2024 exam में बहुत कम टाइम बाकी है एंड ऐसे में आज आपके लिए मैं 20 ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्ट लेकर आई हूँ जो 100% श्योर हैं कि एग्जामिनेशन में पूछे ही जाएंगे। वो स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी भी कुछ नहीं पढ़ा तो उनके लिए ये टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ये 20 टॉपिक्स जरूर एग्जाम में आएंगे, तो देख सकते हो 20 क्वेश्चंस यहाँ से आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे paper 1 में। ठीक है, तो आप सभी इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा एंड जो भी टॉपिक्स मैं बताऊंगी उनको नोट जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स आपको paper 1 में समझना है कि हर एक यूनिट का इक्वल वेटेज रहता है, मतलब कि हर एक यूनिट से बराबर नंबर ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। सो, सबसे पहले हम टीचिंग एप्टीट्यूड यूनिट से स्टार्ट करेंगे। सो, इसमें एक टॉपिक है इवैल्यूएशन सिस्टम, मूल्यांकन प्रणाली जिसको कहा जाता है। मूल्यांकन प्रणाली के डिफरेंट टाइप्स होते हैं जो कि बहुत आसान भाषा में रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ मैंने आपको बताए हैं, उनको आपको जरूर पढ़कर जाना है। इसके बाद आता है दूसरा क्वेश्चन जो पूछा जाता है लेवल्स ऑफ टीचिंग में से, तो आपके सामने लेवल्स ऑफ टीचिंग में से क्वेश्चन आएगा या फिर आपके सामने आएगा क्वेश्चन ब्लूम्स टेक्सोनॉमी से, यानी कि ब्लूम का वर्गीकरण। ठीक है, इन दो टॉपिक्स में से जरूर क्वेश्चन आते हैं। और तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक टीचिंग एप्टीट्यूड का है स्वयं, स्वयं प्रभा और मूक। ठीक है, सिंपल सी भाषा में कहें तो ऑनलाइन टीचिंग के जितने भी इंपॉर्टेंट पोर्टल्स हैं ये एग्जामिनेशन में जरूर आते हैं। सो टीचिंग एप्टीट्यूड के तीन टॉपिक्स हैं जहां से जरूर क्वेश्चन आएगा। अगली यूनिट है हमारे पास रिसर्च एप्टीट्यूड, लेकिन उस पे जाने से पहले आपको बता दूं कि स्टूडेंट्स अगर अभी भी paper 1 नहीं पढ़ा या ऐसा लगता है कि रिवीजन नहीं हो पाई है, कैसे पढ़े, कहाँ से पढ़े, तो आपके लिए फाइनल रिवीजन के लिए क्विक रिवीजन पीडीएफ हम लेकर आए हैं, जहां पर आपको हर एक यूनिट वाइज प्रैक्टिस एमसीक्यूज और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि आज तक सभी स्टेट्स के एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। इन सभी क्वेश्चंस के बाहर कुछ भी एग्जाम में नहीं आता। हर एक क्वेश्चन से लगभग 200 क्वेश्चन, हर एक यूनिट में से लगभग 200 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। एंड स्टूडेंट्स मैं गारंटी देती हूँ कि लगभग 60-70 क्वेश्चंस पढ़ने के साथ ही आपको ये पता चल जाएगा कि नया कुछ पेपर में नहीं आता, वही क्वेश्चंस घुमा फिरा कर बार बार पूछे जाते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप इस क्वेश्चन बैंक को फॉलो करके अपनी फाइनल रिविजन कीजिए। गारंटेड क्वेश्चंस हैं एंड इसके बाहर से कुछ भी एग्जाम में नहीं आएगा। आपको इसको ज्वाइन करने के लिए गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करना है व्हाट्सएप के थ्रू एंड इसके लिए सिर्फ एक ही बार फीस देनी होगी 699। ओके, सो इसी के साथ फिर स्टूडेंट्स अब हम आते हैं unit number 2 research aptitude पे। सो रिसर्च यूनिट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है टाइप्स ऑफ रिसर्च। ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट है टाइप्स ऑफ रिसर्च। इसको याद रखने का एक तरीका सबसे अच्छा मैंने बताया था कि आप लोगों को सबसे पहले पढ़ना है क्वालिटेटिव रिसर्च और क्वांटिटेटिव रिसर्च।
ठीक है, गुणात्मक और मात्रात्मक शोध आपको पढ़ना है एंड जितने भी रिसर्च के टाइप्स हैं उनको इसके साथ अगर रिलेट करना सीख जाते हो तो कोई क्वेश्चन आपका टाइप्स ऑफ रिसर्च में से गलत नहीं हो सकता। ओके, दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिसर्च में से ही, जिसका नाम है स्टेप्स ऑफ रिसर्च। ठीक है, स्टेप्स ऑफ रिसर्च में बच्चे ये गलती करते हैं कि वो सिर्फ सात से आठ स्टेप्स को पढ़ते हैं और आगे निकल जाते हैं। ऐसे क्वेश्चंस कभी एग्जाम में नहीं आते। स्टेप्स ऑफ रिसर्च में एक इंपॉर्टेंट स्टेप होता है सैम्पलिंग, ये आपको पढ़कर जाना है। सैम्पलिंग के दो टाइप्स होते हैं, प्रोबेबिलिटी एंड नॉन प्रोबेबिलिटी। आगे उनको चार चार हिस्सों में बांटा गया है। तो आपको ये पूछा जाता है कि प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं, नॉन प्रोबेबिलिटी के अंदर क्या-क्या चीजें आती हैं, तो ये आपको पढ़ना है। दूसरा स्टेप्स ऑफ रिसर्च में एक और चीज आती है जो कि है हाइपोथेसिस। हाइपोथेसिस को कहा जाता है परिकल्पना। परिकल्पना क्या होती है, इसको कैसे टेस्ट किया जाता है, ठीक है, ये जरूर पढ़कर जाना है। सो, ये अभी तक पाँच टॉपिक हो गए। छठा टॉपिक भी मैं आप लोगों को रिसर्च एप्टीट्यूड का ही बताती हूँ, जो कि है वैलिडिटी एंड रिलायबिलिटी। ठीक है, ये है आपके कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड रिसर्च के अंदर आप पढ़ोगे। ये अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है, वैधता और रिलायबिलिटी। ठीक है, इसको पढ़ना है, जरूर पढ़ना है। सारी वीडियोस ऑलरेडी यूट्यूब पर भी हैं, आप उसको जरूर फॉलो कीजिएगा। इसके बाद फिर सेवंथ टॉपिक मैं आपको बताती हूँ कम्युनिकेशन यूनिट में से। सो कम्युनिकेशन में आपसे पूछा जा सकता है टाइप्स या फिर modes of communication. Modes of communication में से क्वेश्चन आएगा। उसके बाद अगला आ सकता है मास मीडिया एंड सोसाइटी में से question. Mass media and society में से क्वेश्चन आता है। अगली यूनिट है लॉजिकल रीजनिंग। सो ये हमारा एट्थ टॉपिक है लॉजिकल रीजनिंग का, जो कि है classical square of opposition. Square of opposition, ठीक है, जिसमें कि हमने ए ई आई ओ वाला कॉन्सेप्ट पढ़ा था। कोई पेपर ऐसा नहीं होता जिसमें क्लासिकल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन से क्वेश्चन ना पूछा जाए। इसी के बाद लॉजिकल रीजनिंग में से ही नाइन्थ टॉपिक आ जाता है हमारा। जैसे ए ई आई ओ में से आप लोगों से कॉन्ट्राडिक्टरी, कॉन्ट्रारी स्टेटमेंट्स ऐसी चीजें पूछी जाएँगी। ओके, एक आधा क्वेश्चन आप लोगों से वेन डायग्राम में से भी पूछा जा सकता है, राइट। टेंथ इंपॉर्टेंट टॉपिक है लॉजिकल रीजनिंग में आपको पढ़ना है प्रमाण के कितने टाइप्स होते हैं। अब देखिए लॉजिकल रीजनिंग में ना एक पार्ट है इंडियन लॉजिक वाला। इंडियन लॉजिक का जो पार्ट है उसमें कॉन्सेप्ट पे मत जाइएगा, इसमें सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ लीजिए, आपके लिए बहुत हो जाएगा, एक्स्ट्रा कुछ नहीं पढ़ना पड़ेगा। अगली यूनिट है unit number seven, sorry eight, ICT.
आईसीटी यूनिट में से आप लोगों को इनपुट आउटपुट डिवाइसेस जरूर पढ़कर जानी है। इसके बाद जनरेशंस ऑफ कंप्यूटर में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके बाद फुल फॉर्म्स पूछी जाती हैं। एग्जामिनेशन की जो फुल फॉर्म्स है, जैसे कि आपसे पूछा जाएगा सीपीयू की फुल फॉर्म बताइए, तो ऐसी चीजें आती हैं, ये आपको पढ़कर जाना है, ठीक है। ट्वेल्थ नंबर पर टॉपिक है, ये हम एक ही कंसिडर करते हैं आईसीटी का। ट्वेल्थ नंबर पर है आईसीटी से रिलेटेड कुछ डिजिटल इनिशिएटिव्स। कुछ डिजिटल इनिशिएटिव्स हैं आईसीटी के, वो आपको पढ़ने हैं। एंड स्टूडेंट्स तेरहवें नंबर पर एक रिसर्च का टॉपिक और बताती हूँ, जो कि है शोध गंगा, शोध गंगोत्री एंड शोध सिंधु। इस तरीके के कुछ इनिशिएटिव्स हैं जो रिसर्च के लिए बनाए गए हैं, ये आपको पढ़कर जाने हैं, ठीक है। सो थर्टीन टॉपिक्स हो गए। फोर्टीन्थ नंबर पर आता है people and environment, unit number nine. इसमें आपको sustainable development goals, millennium development goals बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। इस पे बहुत वीडियोस ऑलरेडी मेरी अवेलेबल हैं, उनको देख लीजिए। अभी एक महीना पहले भी मैंने लगातार वीडियोस अपलोड किए हैं, उनको देख लीजिए। अगला है हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल्स, जिसके अंदर आता है आपका क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है। जैसे कि आपका पास पेरिस एग्रीमेंट है, आपके पास मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है। ये प्रोटोकॉल कब बनाए गए थे, इनकी डेट्स और ईयर आपको याद होने चाहिए। क्यों बनाए गए थे, जैसे ग्रीन हाउस गैस के लिए कौन सा प्रोटोकॉल था, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। सो ये फिफ्टीन टॉपिक्स हो चुके हैं। सिक्सटींथ नंबर पर है पॉल्यूशन, पॉल्यूशन एंड पॉल्यूटेंट्स, प्रदूषण और प्रदूषक। कौन सा प्रदूषण किस वजह से होता है? एयर पॉल्यूशन है, जैसे कि अगर हम नॉइज पॉल्यूशन की बात करें, ध्वनि प्रदूषण की बात करें, तो कितने लेवल से ऊपर अगर ध्वनि, मतलब किसी आवाज को हम बढ़ा देते हैं तो हमारे कान खराब हो सकते हैं, या फिर ध्वनि प्रदूषण का क्या लेवल रखा गया है, ये पूछी जाती है चीजें। सेवेंथ नंबर पर इसी यूनिट में से ये पूछा जा, सेवनटीन्थ नंबर पर इस यूनिट में से ये पूछा जा सकता है कि भूकंप को कैसे मेजर किया जा सकता है, ठीक है। भूकंप हमारी पृथ्वी की कौन सी परत पर होता है, ओजोन लेयर क्या होती है, तो ये चीजें पूछी जाती हैं। अगला है एटीन्थ नंबर पर हायर एजुकेशन सिस्टम। इसमें एंशिएंट एजुकेशन की जितनी भी यूनिवर्सिटीज हैं, जैसे कि तक्षशिला यूनिवर्सिटी है, then we have Nalanda university, Vikramshila, Vallabhi, Odantapuri, ये सारी यूनिवर्सिटीज आपको पढ़नी है। क्यों ये यूनिवर्सिटीज फेमस थी ये पढ़ना है। अब ये यूनिवर्सिटीज इंडिया में है या बाहर, इंडिया से बाहर कहीं चली गई हैं, शिफ्ट हो चुकी हैं, हैं भी या डिस्ट्रॉय हो चुकी हैं, ये आपको पढ़ना है। कौन से ईयर में ये यूनिवर्सिटी बनी थी, कौन से ईयर में इसको जला दिया गया या खत्म हो गई, ये सब चीजें आपको पढ़नी है। ओके, उसके बाद फिर नाइनटीन्थ नंबर पर आता है आपका नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, एनआईआरएफ, ठीक है, यूनिवर्सिटी रैंकिंग होती है, ये आपको जरूर पढ़कर जाना है। एक स्टूडेंट्स एनआईआरएफ पढ़ना है और हायर एजुकेशन के जितने भी डिजिटल इनिशिएटिव्स हैं वो पढ़ने हैं। इसके बाद ट्वेंटियथ और हमारा आज का लास्ट टॉपिक है हायर एजुकेशन में कुछ पॉलिसीज, ठीक है, जैसे कि कोठारी कमीशन, कोठारी कमीशन क्यों बनाया गया था, इस तरीके के बहुत सी पॉलिसीज, बहुत से कमीशन हैं जो कि एजुकेशन को बेहतर बनाने के लिए बनाए गए थे, उनके नाम आपको जरूर पढ़कर जाने हैं। सो ये 20 नहीं, 20 से भी कई ज्यादा नंबर ऑफ टॉपिक्स मैं आपको बता चुकी हूँ। अभी जो समय है उसमें बाकी कुछ रिवाइज करो या ना करो, ये चीजें आपको जरूर पढ़कर जानी है, ठीक है स्टूडेंट। सो आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है, जरूर इसको अच्छे से फॉलो करोगे। इसके अलावा कोई और हेल्प आपको चाहिए मुझसे, कमेंट करके बेझिझक मुझे पूछ लीजिए, मैं आपकी ज़रूर मदद करने के लिए रेडी हूँ। So thank you so much everyone and I wish you all the very best.